पदमनाम स्वामी मंदिर भारत के केरल राजे के तिरोंत पूरम में स्थित है ये भगवान विश्णू का एक परसिद्ध मंदिर है दोस्तो ये मंदिर जितना परसिद्ध है उतना ही ज़्यादा रहेशिमई है इस मंदिर के गर्भ घ्रह में भगवान विश्णु की एक विशाल मुर्ती है जो सेशनाग पर सयन मुद्रा में विरात्मान है दोस्तों मानेता है कि इस मंदिर को 26 सताब्दी में त्रावन कोन के राजाओं ने बनवाया था और इस बात का जिक्र नवी सताब्दी में लिखे गए कुछ गरंतों में देखा गया है इस मंदिर में 6 तैखाने हैं कहा जाता है कि त्रावन कोन के राजाओं ने अपने कीमती खजाने को इस मंदिर की दिवारों और तैखानों में कहीं चुपा का रखा था 2011 में पुलिस अधिकारी खतरना खतियारों के साथ इस मंदिर के बाहर तैनाथ थे और सर्वोच्च न्याले के आदेश पर मंदिर के ट्रस्टी सहीत साथ अधिकारियों की टीम ने मंदिर के नीचे बने इन रहश में तैखानों के दरवाजे खोल दिये तो की सदियों से बंद थे हर दरवाजे के पीछे पीछे कमरे में उन्हें सोने के आभूशन और मुर्तिया मिलती गई और वो आगे बढ़ते गए मगर जब वो आकरी दरवाजे यानि की चैंबर भी के पास पहुँचे तो उसे खोलने में वे काम्याब नहीं हो सके इस चैंबर में तीन दरवाजे थे पहला दरवाजा लोहे से बना था दूसरा मजबूत दरवाजा लगडी से बना था और फिर आखरी दरवाजा लोहे से बना था पर वो सबसे मजबूत था इस दरवाजे पर कोई भी ताला या कोई कुंडी नहीं लगी थी इस दर्वाजे को खोलने की सारी कोशी से नाकाम्याब रही इसे खोलने गए अधिकारियों के अनुसार इस दर्वाजे का कोई भी ताला नहीं था और वो इस दर्वाजे को तोड़ना भी नहीं चाते थे इसलिए वो वही से वापस आ गए किन उनके वापस लोटने का कारण तो कुछ और ही था इस दर्वाजे पर सांपों के जो चित्र बने हैं वो ये चैतामनी दे रहे थे कि इस दर्वाजे को यदि खोला गया तो इसका अंजाम बहुत ही बुरा होगा और ऐसा हुआ भी था 17 जुलाई 2011 को पहले तीन कक्षों को खोलने की तीन हफते बाद ही टीपी सुन्दर राजन यानि की वो सक्स जिसने इन तीनों दर्वाजे को खोलने की याचिका दी थी पहले बिमार पड़े और फिर रहेश्यमी तरीके से उनकी मौत हो गई इसके बाद अगले ही महीने मंदिर के भक्तों की एक संस्था ने ये चेतावनी जारी की कि यदि किसी ने उस आखरी कक्ष को खोलने की कोशिश की तो उसका अंजाम बहुत बुरा होगा दोस्तों कहा जाता है कि इस आखरी दर्वाजे को एक मंतर से बंद किया गया है इसे अस्ट नाग बंद मंतर कहा जाता है और ये मंतर क्या है ये कोई नहीं जानता और कोई ये भी नहीं जानता कि उस तेखाने में आकिर क्या रखा है लेकिन उस कक्ष के भीतर जो भी कुछ है वो एक मंतर से सुरक्षित किया गया है कहा जाता है कि अगर कोई भी उस कमरे में जाने की कोशिश करता है तो उसके साथ कुछ ना कुछ बुरा जरूर होता है और उसकी जान भी जा सकती है और ऐसा बहुत से लोगों के साथ हुआ भी है इसलिए उस तैखाने को खोलने का निर्न है सुप्रीम कोट को भी बदलना पड़ा पहले पांस तैखानों में मिले खजाने की कुल कीमत करीब दो लाग करोड रुपे बताई गई यहां 28 किलो का एक ऐसा बैग भी मिला इसमें साथ अलग-अलग देशों के राष्टे सिक्के मोजूद थे इसके बाद कैरल हाई कोट के दो पुर्वे जजो समीत आठ लोगों का पैनल बनाया गया जिनोंने मंदिर के तैखाने से मिले खजाने की गिन्ती की जिसमें करीब तीन साल का समय लग गया कहा जाता है कि जमीन के अंदर जो भी धन होता है उस पर सांपों का अधिकार होता है इसलिए मंतो चार करके 2018 में फिर से उस दर्वाजे को खोलने की कोशिशे सुरू हुई वेदिक साधना करने वाले कुछ साधों ने इस दर्वाजे को खोलने की कोशिश की लेकिन वे भी इसे नहीं खोल पाए उसके बाद ये दावा किया गया कि अगर कोई तफस्वी वैक्ती जो की भगवान विश्नु का परम भक्त होगा वो इस दर्वाजे के पास यदि गरूर मंतर पढ़े तो ये दर्वाजा खोला जा सकता है 26 दिसंबर 2004 को कैरल तमिल लाडू और अंडमा निकोवार समेथ कई इलाके समुंदर की चपेट में आ गए थे लेकिन तिर्वंत पुरम के पदमनाम स्वावी मंदर को समुंदर की लहरे छूबी नहीं पाई और वो भी तब जब ये सहर समुंदर के किनारे बसा है और समुंदर से इस मंदर की दूरी भी महज 3 किलोमेटर ही है करवन को राजपरिवार की माने तो इस दर्वाजे को खोलने से महा परले आ सकती है लिए इस परिवार सहीत इस शहर के लोग इस तैखाने को खोलने के विरोध में है ये भी कहा जा सकता है कि उस तेखाने के अंदर खतरनाक हतियार रखे हुए है यहां तक कि महा भारत जैसे प्रसिद गरंथ में भी इस बात की चर्चा की गई है कि देवताओं के पास एक से एक विनाशकारी हतियार थे हाँ भारत गरंथ में ऐसे युद्ध की चर्चा की है जो आज की साइंस फिक्सन फिल्मों में दिखाई देती है इसमें ऐसे हतियारों के इस्तमाल की बात की गई है जिसके बारे में सुना तक नहीं था एक ब्रमास्तर अकेला पुरे ब्रमान को खत्म करने की शक्ती रखता है ऐसे हतियारों को नस्ट नहीं किया जा सकता था ऐसा कहा जाता है कि इंसानियत की भलाई के लिए उन हतियारों को ऐसे ही मंदिरों के तैकानों में चुपा दिया गया तो क्या ऐसा हो सकता है इस मंदिर के चैंबर B के अंदर वो हतियार रखे हो जिसकी चर्चा महा भारत जैसे धरम गरुंतों में की गई है या फिर इस दर्वाजे की पीछे कोई ऐसा पेश किम्तिक हजाना होगा जो पूरे भारत की गरीबी को मिटा सकता है इसके बारे में तब ही पता चलेगा जब ये दर्वाजा खोला जाएगा दोस्तों आपका इस बारे में क्या कहना है कि दर्वाजा खोलना चाहिए या फिर वाकई में इसे खोलने से कोई महा प्रल्या आ सकती है हमें कमेंट करके जरूर बताईएगा और ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक और शेर जरूर करें साथ ही ऐसे ही वीडियो उसको देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलेगा जल्द मिलते हैं कि नई वीडियो के साथ धन्यवाद जय स्री कृष्णा